अस्सलाम वालेकुम। अगर आप jammu and kashmir यूटी से बिलोंग करते हैं तो आपने इंटीग्रेटेड स्कीम यानी सोशल वेलफेयर के through old age pension, widow pension, physically handicapped pension के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया है तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस ऑनलाइन चेक कैसे करोगे। और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे जब आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देते हो, जो आपको एक हार्ड कॉपी जनरेट होती है, क्या वो डिपार्टमेंट ऑफिस में सबमिट करनी है या नहीं। और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि ऑनलाइन रीवेरिफिकेशन जिसने भी की है, कुछ का जो है वो एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट हो गया है और कुछ का जो है वो रिवर्ट बैक हो गया है एडिट के लिए। और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो एडिट कैसे करोगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको आना होगा अपने मोबाइल फोन के ब्राउजर पे। ब्राउजर पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा service plus Jammu. Service plus Jammu search करने के बाद आपके सामने यहाँ पे service plus meta data based application का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, तो आपको ओपन कर देना है। Official website service plus Jammu का ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली साइट पे आ जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आ रहा है ट्रैक एप्लीकेशन, तो आपको इस पे क्लिक करना है। ट्रैक एप्लीकेशंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है ऑप्शन टू ट्रैक। यहाँ पे आपको through application reference number select कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको बता रहा है ट्रैक थ्रू, यानी आप ट्रैक किसे करोगे, एप्लीकेशन सबमिशन डेट से या एप्लीकेशन डिलीवरी डेट से। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है एप्लीकेशन सबमिशन डेट। तो आपको यहाँ पे अपना एप्लीकेशन सबमिशन डेट जो है, ज-, जिस दिन आपने अपना एप्लीकेशन सबमिट किया है तो आपको वो डेट यहाँ पे डाल देना। उसके बाद आपको यहाँ पे वर्ड वेरिफिकेशन आएगा, तो आपको यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे कि देख सकते हो, जब आप अपना एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर और एप्लीकेशन डेट डालोगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे नेम ऑफ सर्विसेज शो हो जाएगा, अप्लाइड किसने किया वो भी शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे जैसे कि दिखा रहा है your application has been accepted and sent to concerned official. ये जो एप्लीकेशन है एक्सेप्ट कर दिया है और आगे जो है वो भेज दिया है ऑफिशियल्स को वेरीफाई करने के लिए। तो यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन जो है वो ट्रैक कर सकते हो। अगर आपके एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम है या रिजेक्ट कर दिया है या रिवर्ट बैक कर दिया एडिट के लिए, तो आपको यहाँ पे दिखाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो एड-, एडिट के लिए वापस कर दिया है। तो आप अपना जो एप्लीकेशन है वो दोबारा से सबमिट करो, या आपका एप्लीकेशन अगर रिजेक्ट हो जाता है तो आपको यहाँ पे रीजन भी होगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो रीजन किस वजह से हुआ। उसके बाद आपको अब मैं दिखाता हूँ कि आप अगर साइबर कैफे से आपने अप्लाई किया है या आप साइबर कैफे वाले हो तो आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म जिसका भी आपने अप्लाई किया उसका आप एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो ट्रैक कैसे करोगे।
उसके बाद आपको फिर से सर्विस प्लस के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है लॉगिन का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना होगा। उसके बाद आपको वो पासवर्ड डालना है जो आपने अपनी आईडी पे क्रिएट किया है, जिस आईडी से आपने बहुत सारे जो सोशल वेलफेयर के फॉर्म है वो अप्लाई किए हैं। तो आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल के यहाँ दोनों कंसेंट पे टिक करना है। उसके बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका डेट ऑटोमेटिक सिलेक्टेड आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आ, अगर आपने बहुत सारे एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सबमिट किए हैं तो आपके जो सारे एप्लीकेशन इसी आईडी पे सेव होंगे। तो आपको यहाँ पे गेट डाटा पे क्लिक करना है। गेट डाटा पे क्लिक करने के बाद जैसे कि देख सकते हो आपके जो एप्लीकेशन है वो सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो आप जो है अपना एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ से करंट स्टेटस आपको यहाँ पे दिखा रहा है कि आपका जो करंट स्टेटस क्या है, रिजेक्ट हुआ है, इनिशिएटेड है या कंप्लीट हो गया है। तो आप अपना यहाँ से स्टेटस चेक कर सकते हो। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हुई है तो आप यहाँ से क्लिक करके जो करंट स्टेटस है एक ऑप्शन आएगा यहाँ पे आपको, तो आपको इस पे क्लिक करके आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस जो है वो एडिट कर सकते हो। तो अब बात रही हार्ड कॉपी की, मैं आपको एक हार्ड कॉपी दिखाता हूँ। यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो मैं एक हार्ड कॉपी दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको ऐसा कुछ दिखाया नहीं गया है कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑफिस में सबमिट करना है या आपकी हार्ड कॉपी कहीं ऑफिस में सबमिट सबमिट करनी है। यहाँ पे आपको क्लियरली मेंशन किया है, अगर आपकी एप्लीकेशन जो है वो प्रोसीड करती है अथॉरिटी, तब आपको नोटिफाई किया जाएगा, आपको एक मेल आएगा कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ है, अप्रूव हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। जो भी आपका एप्लीकेशन स्टेटस है वो आपको ऑनलाइन ही आपके ईमेल आईडी पे एक मैसेज आ जाएगा। अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म अप्रूव हो जाता है तो आपको वो भी मैसेज आ जाएगा। अगर बाय द वे रिजेक्ट होता है, अगर आपने जेरोक्स या फोटोस्टेट जो कॉपी है वो अपलोड की होंगी तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो पक्का एडिट के लिए आ जाएगा। तो आपको मैंने दिखा दिया कि आप अपना एप्लीकेशन जो है वो एडिट कैसे करोगे। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो guys thank you for watching this video.